नमस्कार मैं हूँ अंजली इस्टवार और एक बार फिर से हाजिर हूँ बस इसी दुआ के साथ की फिट रहे इंडिया नीर रिप्लेस्मेंट के बारे में तो आकसर लोगों को पता ही होता है लेकिन वो उससे डरते हैं क्योंकि रिकवरी टाइम्स ज्यादा होता है अब एक नया कॉंसेट है पार्शिल नीर रिप्लेस्मेंट विट दी अडवांसमेंट ऑफ और्थोपीडिक और जॉइंड रिप्लेस्मेंट सरजरी आज कल ऐसी टेकनीक काफी कारगर हो रही है पहले तो लोग जॉइन रिप्लेस्मेंट ही नहीं कराते थे क्योंकि शायद इतना सेक्सफुल नहीं माना जाता था लेकिन अब joint replacement भी जो लोग 60 प्लस है 65 प्लस है joint replacement successfully करा रहे हैं और अपनी लाइफ बड़ी बड़ी आतरीके से जी रहे हैं फिर एक age group आता है patients का जिन में कि उनको बहुती advanced knee arthritis है लेकिन उनकी age अभी कम है जैसे कि 45 से 55 साल के बीच में age है और नी के अंदर advanced arthritis हो गई है नी में essentially तीन compartments होते हैं एक medial जो की अंदर का होता है एक lateral जो की बहार का compartment होता है और एक anterior compartment जिसको नी के पीछे का compartment भूते हैं तो जो ट्राइकंपार्टमेंटल आतराइटिस होती है नहीं कि तीनों compartments की होती है उसमें तो joint replacement, total joint replacement ही काम करता है लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो age group मैंने बताई 45 to 55 या 58 to 60 तक भी कहूंगा मैं उनमें सिरफ एक ही compartment affect होता है जो की medial याने के अंदर का compartment बाकी का cartilage बिल्कुल प्रिस्टीन होता है बिल्कुल fine होता है तो उसको टच करने की भी जरूद नहीं होती है तो ऐसे patients में टेक्नीक है जिसको partial knee replacement कहते हैं इसमें सिरफ छोटे से करीब 5-6-7 cm के incision से सिरफ वही compartment के अंदर में resurfacing कर दी जाती है मेटल के caps और प्लास्टिक का button डाल दिया जाता है यह इस टेक्नीक में के advantages यह हैं कि इसमें नी का जो normal knee का structure होता है यानि के ligaments वगेरा होते हैं वो नहीं काटे जाते हैं हमारी nutritionist से जाने कि क्या teenagers को vitamin supplements देने चाहिए या नहीं बहुत सारे teenagers मेरे पास आते हैं कुछ vitamins में prescribe करती हूँ लोगों को तो लोग मुझसे पूछते हैं क्या यह जरूरी है खाना इसके खाने के बिना भी कुछ हो सकता है तो यह भी एक बहुत बड़ा lifestyle पर depend करता है बच्चे आजकल कुछ healthy खाते नहीं है जो market में मिलता है उसमें सब में pesticide होता है या injected होती है तो हमारे अंदर usually lack of vitamins create हो जाता है इसलिए काफी लोगों को body देखके मैं भी vitamins prescribe करती हूँ Usually आप देखते हैं vegetarians B12 में कम ही होते हैं तो अगर आपके अंदर एक deficiency develop हो जाती है तो later on आपको injections ही लेने पड़ते हैं नहीं तो आपकी immunity system हिट हो जाती है D3 आजकल के जमाने में सब के कम है जो धूप में बैठते हैं उनके भी कम है क्योंकि धूप अपने तक पहुचती ही नहीं है इतनी ज्यादा pollution levels अर्थ पे हो गई है कि वो हमारे तक आती ही नहीं है इस वज़े से हमारी bone density हिट होती है तो ऐसे काफी छोटे-छोटे vitamins होते हैं, minerals होते हैं जिनकी deficiency से बहुत serious बिमारिया हो सकती है जो हमें आजकी date में मिलता नहीं है या पुराने जमाने में अगर deficiency होती भी थी तो उन्हें शायद पता नहीं होता था इसलिए हां काफी हद तक जरूरी है कुछ vitamins youngsters के लिए भी depends on उनकी body को पढ़के उनकी body को देखके क्या वो दिनचरिया में रहते हैं, कितना खाते हैं, क्या खाते हैं यह सब को judge करके vitamins prescribed किये जाते हैं ना कि random क्योंकि एक multivitamin है तो ले लो, वो harmful होता है हमारी beauty expert आज आपको बताएंगे कि अपने नाखुनों को कैसे खुबसूरत और shiny बनाएं नमशकार, आज हम बात करेंगे dull, lifeless and uncared for nails के बारे में अगर आप उन लोगों में से हैं, जो pedicure या manicure का समय नहीं रखते हैं तो मैं आपको एक instant solution बताती हूँ जिससे आपके nails instantly shiny and awake लगने लग जाएं इसके लिए आपको बहुती आसान ingredients की जुरूत है और वो है olive oil, आप कोई भी olive oil इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले हमें एक lemon काटके रख विना है और फिर आप अपने nail को थोड़ा सो oil लेके मसाज करें या बेतर इसको सिरफ हर नेल को आप olive oil से लेप कर लें आप इनकी पर भी oil लगा के रखें इसका जूस आप देख रहे हैं की धीरे धीरे पूरी नेल की अच्छी तरह स्प्रेद हो गया है अगर आपके यलोग नेल्स है अगर आपके यलोग नेल्स है इस विल आपके यलोग नेल्स नेल इस तावल को धीरे धीरे मलना है और आप फील कर पाएंगे की धीरे धीरे जो रफनस है नेल्स पे वो कम होती जाएगे नेल्स उस्किष में पर नेल्स है या अगर डेद नेलकुमिलेशन है क्योंकि हमारे नाकुन पर भी नेल्स अच्यूमिलेट हो जाते हैं वह आप देखेंगे की धीरे धीरे गाइब हो जाते हैं और नेल्स फील क्लीन और antpolisht in no time. See you tomorrow. आपको हमारा कारिक्रम कैसा लगा हमें जरूर बताएं आप अपनी राय हमें एमेल कर सकते हैं fit at ndtv.com पर जाहे तो ट्विटर पर भी आप हमारे साथ जूर सकते हैं इस्तेमाल कीजिए हैश्टाग fit रही इंडिया फिलाल पूरी टीम को अजाज़त दीजिए नमस्कार